हेलो दोस्तों वेलकम टू डोगिशोगी मैं राजीव और आज काई एपिसोड होने वाला है काफी स्पेशल क्योंकि आज हम बात करेंगे पोनी लेंड पक कैनल के बारे में जिसके जो ओनर है मिश्टर पवन शर्मा जी है knowledgeable person है और breeding का काफी अनुबव भी है इनको क्योंकि बहुत सालों से जो हैं इस breeding line में है इनका जो mainly focus है दोस्तों वो है puck breed के उपर और काफी सालों से ये puck breed में improvement के लिए और आपको अच्छे quality के puppies provide करवाने के लिए work कर रहे है pony land puck kennel से आपको अच्छी quality के champion bloodline के साथ जो puppies है वो available हो जाएंगे दोस्तों breeding के लिए जो ये dogs रखते हैं काफी selective dogs रखते हैं काफी अच्छी pedigree के और काफी अच्छी bloodline के साथ वो dogs होते हैं इनकी जो breeding के puppies हैं वो champion भी बन चुके हैं बहुत सारे और एक बहुत ही अच्छी performance इनकी breeding के puppies जो हैं वो दे रहे हैं location जो है दोस्तों इनकी वो है भिवानी हर्याना से भिवानी हर्याना और contact number जो है वो आपको screen पर show हो रहा है यहां से आप इनके पास जो है contact कर सकते हो with paper या फिर without paper जैसे भी आप puppy लेना चाहों इनके साथ dealing कर सकते हो दोस्तों ऐसा नहीं है कि भी अगर आप without paper ले रहे होता हो आपको उन parents का बच्चा दिया जाएगा जो registered नहीं है puppy आपको जो है वो ही अच्छी quality के मिलेंगे बस without paper में जो coasting है वो थोड़ी कम हो जाती है all over India अगर हम अच्छे puck breeders की बात करें जिनकी जो breeding है वो एक अच्छी quality की है अच्छी quality के puppy जो है वो provide करवा रहे हैं जो की shows में भी winning करते हूं तो काफी जो है गिने चुने breeders है जिनमें से एक जो है वो पवन शर्मा जी भी है अगर आपको puck breed का अच्छा puppy चाहिए है अच्छी quality का बच्चा चाहिए है तो एक बारी इनके kennel पे जो है आप जरूर विजिट करें काफी सारे dogs आपको वहाँ पे मिल जाएंगे जो भी आपको पसंद आए जो भी जिस भी dog का आपको puppy पसंद आए वो available हो जाता है और direct breeder से लेने से दोस्तों यही फायदा है कि आप जाके parents को देख सकते हो quality आपको पता चल जाएगी अच्छे breeder से आप अपी लोगे तो वो कभी भी आपको underage बच्चा नहीं देगा एक healthy बच्चा देगा और एक अच्छी condition में बच्चा देगा आपको अच्छा breeder जो भी है दोस्तों कोई quality की breeding कर रहा है तो वो lifetime की अपने बच्चों की guarantee भी लेता है quality की guarantee लेता है, breed की purity की guarantee लेता है इसके अलावा अगर आपके पास कोई अच्छी quality की pug breed की female हो आपको mating करवानी है अच्छे dog से तो उसके लिए भी आप contact कर सकते हो और अगर आप किसी अनुभवी अच्छे breeder से जो है बच्चा बाय करते हो, बच्चा खरीदेते हो तो सिर्फ आपको puppy नहीं मिलता उसके साथ साथ आपको वो experience मिलता है जो उन्होंने इतने सालों से मेहनत करी है अगर आपको कोई भी समश्या आती है तो आप उनसे पूछ सकते हो क्योंकि अपनी life का इतना लंबा जो time है दोस्तों वो हर आदमी dogs के लिए नहीं दे सकता लेकिन कुछ selected लोग हैं जिनोंने अपनी life का इतना लंबा जो time है वो dogs को दिया है तो उनका एक experience आपको मिल जाता है उनका contact आपको मिल जाता है अगर आपके dog को कोई भी छोटी मोटी या फिर समश्या आती है आपको तो directly आप उनसे पूछ सकते हो लेकिन अगर आप किसी ऐसे इंसान से puppy buy करते हो कोई trader है बीच में broker है कोई pet shop वाला है उसको खुद नहीं पता कि भी इसके parents कौन है उसका काम क्या है कि भी किसी से बच्चा ले लिया home breeding का ले लिया उसमें दो चार हजार रख लिया आपको दे दिया भीच में रखके उसको नहीं पता कि भी puppies को कैसे रखा जाता है mother की कैसे care करी जाती है delivery में कैसे care करी जाती है बच्चों को कैसे तियार किया जाता है तो वा आपको कैसे guide कर सकता है थोड़ा सा सस्ता जरूर दे देगा आपको यह मैं मानता हूँ लेकिन उसमें भी आपको जो quality है वो अच्छी नहीं मिलेगी अगर आप सस्ते के चक्र में जाओगे क्योंकि pug breed में भी काफी सारी qualities आती है यह नहीं है कि भी pug के सारे dog एक जैसे होते है तो अच्छा वपी लेना है तो अच्छे breeder से ही contact करें लोग जो हैं दोस्तो घरों में कुछ females रख रहे हैं कुछ ऐसी खास उनको knowledge नहीं है breeding करवा रहे हैं किसी भी dog से mating करवा दी भाई बेहन हैं आपस में या फिर आप समझ सकते हो कि भी inbreeding करवा दी उसके काफी सारे नुकसान है दोस्तो वो disease का resistance भी कम हो जाता है breed का breed की quality भी कम हो जाती है और इन breeding से काफी सारे और भी नुकसान आते हैं एक अच्छा breeder जब भी breeding करता है तो वो dog की या फिर अपनी female की pedigree को देखकर और उसकी qualities को देखकर उसमें क्या कमी है और किस तरीके से उसको improve किया जाए एक पूरे plan के साथ work करता है मेरी आप लोगों से एक छोटी सी advice है अगर आपको pug puppy चाहिए हो बेशक घर में रखने के लिए चाहिए हो breeding के लिए चाहिए हो या फिर show purpose के लिए चाहिए हो तो आप pony land pug canal पे जरूर visit करें पैसा बच्चा ना ले ले जिसमें आपको बाद में genetic issues आए या फिर कोई ऐसी समश्या आए अच्छे breeder से बच्चा ले जिसको breeding की knowledge हो breeding की terms के बारे में standard के बारे में knowledge हो और जिसका जो काम है वो सिर्फ पैसा कमवाना ना हो पैसे के साथ साथ respect और आप लोगों को अच्छा बच्चा प्रोवाइड करवाना भी उनका motive हो all over इंडिया में पवन शर्मा जी पग ब्रीड के puppies में dealing करते हैं अगर आपको puppy लेना है आप कहीं से भी हो इंडिया में एक बारी इनके पास contact जरूर करें अच्छा बच्चा मिलेगा जन्वन बच्चा मिलेगा और quality के according अगर आप देखोगे quality के according अगर आप compare करोगे तो reasonable price पर भी मिलेगा location जो है मैंने आपको बताई इनकी भीवानी हरियाना से है mobile number आपको screen पर show हो रहा है यहां से आप इनके पास directly जो है contact कर सकते हो बाकी की आपको जो भी information चाहिए वो आपको इनके पास से मिल जाएगी अगर आपने मुझे अभी तक Instagram पर या फिर Facebook पेज़ पर follow नहीं किया है तो वहाँ पर कर लीजिए वीडियो के description में उनका जो link है वो दिया हुआ है वहाँ पर भी मैं वीडियो की जो update है वो देता रहता हूँ regular चैनल पर अगर आपको add post करवानी है तो उसके लिए आप screen पर दिखाई दे रहे हैं number पर मेरे पास WhatsApp message कर सकते हो वीडियो को last तक देखने के लिए दोस्तों आपका दिन्यवाद अच्छी लगी हो तो चैनल को subscribe करके bell icon को press कर लीजिए ताकि future में आने वाली हर एक वीडियो की notification आपको मिलती रहे तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में